हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का muradiya academy के यूट्यूब चैनल पर। और आज हम करने जा रहे हैं STATICS GK के कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो कि हर एक एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। देखते हैं पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है, काजीरंगा राष्ट्रीय पार्क है, यानी कि काजीरंगा नेशनल पार्क है जो कहाँ पे स्थित है? ऑप्शन है उड़ीसा, महाराष्ट्र, असम या इनमें से कोई नहीं। तो जो इसका आंसर होगा वो होगा असम। असम के अंदर काजीरंगा नेशनल पार्क है। आप सभी को पता है काजीरंगा नेशनल पार्क बहुत ही इंपॉर्टेंट है हर एक एग्जाम के लिए। और काजीरंगा किसके लिए फेमस है? काजीरंगा एक सींग वाले गैंडे के लिए फेमस है। आपने देखा होगा एक सींग वाले गैंडा के लिए ये बहुत फेमस है। बात करते हैं हम असम की, तो असम की जो कैपिटल है, कैपिटल हो जाएगी दिसपुर, दिसपुर। और लार्जेस्ट सिटी आपको पता है गुवाहाटी, सबसे बड़ी सिटी जो गुवाहाटी है। अब बात करते हैं सीएम, एक गवर्नर की पहले बात कर लेते हैं तो जगदीश मुखी, जगदीश मुखी यहाँ के गवर्नर हैं। सीएम की बात करें तो यहाँ के सीएम हेमंता बिस्वा शर्मा। ठीक है, तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट, हिंदी किस लिपि में लिखी गई है? हिंदी किस लिपि में लिखी गई है? यह है देवनागरी, देवनागरी के अंदर हिंदी लिपि लिखी गई है। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, जय हिंद का नारा किसने दिया? जय हिंद का नारा किसने दिया? ऑप्शन है सुभाष चंद्र बोस, महात्मा गांधी, मोतीलाल नेहरू या इनमें से कोई नहीं। जो इसका आंसर होगा वो होगा सुभाष चंद्र बोस। सुभाष चंद्र बोस ने ही जय हिंद का नारा दिया था। ठीक है, चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, सशस्त्र सेना झंडा दिवस किस दिन मनाया जाता है? सशस्त्र सेना झंडा दिवस किस दिन मनाया जाता है? ऑप्शन है 7 सितंबर, 7 दिसंबर, 7 फरवरी या 7 अप्रैल। तो इसका क्या आंसर होगा? तो जो इसका आंसर होगा वो होगा 7 सितंबर। 7 सितंबर को सशस्त्र सेना झंडा दिवस मनाया जाता है। ठीक है, और 7 अप्रैल को मनाया जाता है वर्ल्ड हेल्थ डे, क्योंकि इसी टाइम पे जो WHO का फॉर्मेशन हुआ था 1948 के अंदर। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, किस काल की लिपि को चित्रकला लिपि कहा जाता है? यानी कि चित्रकला लिपि किसको कहा जाता है?
तो क्या आंसर होगा? चित्रकला लिपि। चित्रकला लिपि का क्या आंसर होगा? ऑप्शन आपके सामने है। तो जो इसका आंसर होगा वो होगा सिंधु काल, यानी कि सिंधु काल के अंदर चित्रकला लिपि को कहा जाता है। तो लिपि को चित्राकार लिपि कहा जाता है। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। राष्ट्रीय युवा दिवस कब मनाया जाता है? राष्ट्रीय युवा दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन है 21 जनवरी, 13 जनवरी, 12 जनवरी या 15 जनवरी। तो जो इसका आंसर होगा वो होगा 12 जनवरी। 12 जनवरी को दिन यह राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया जाता है, स्वामी विवेकानंद के जन्मदिन पर। ठीक है, चलिए देखते हैं next question. Who lives if India dies किसकी द्वारा दिया गया है, मतलब किसके द्वारा ये वाक्य दिया गया है? ऑप्शन है जवाहरलाल नेहरू, महात्मा गांधी, भगत सिंह है, इनमें से कोई नहीं। अगर वे जिएंगे तो, यदि इंडिया मरेगा तो वो जिएंगे, तो ये नारा दिया था जवाहरलाल नेहरू ने। ठीक है, ये भारत के प्रथम प्राइम मिनिस्टर जवाहरलाल नेहरू, चाचा नेहरू के नाम से जाने जाते थे। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। आतंकवाद विरोध दिवस किस दिन मनाया जाता है? आतंकवाद विरोध दिवस किस दिन मनाया जाता है? ऑप्शन है 12 मई, 24 मई, 21 मई, 28 मई। तो जो इसका आंसर होगा वो होगा 24 मई। 24 मई को यह दिवस मनाया जाता है, 24 मई आतंकवादी विरोध दिवस। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। भारत का प्राचीन भाषा है, यानी कि भारत का प्राचीन भाषा, भारत की प्राचीन भाषा। ऑप्शन है संस्कृत, हिंदी, पाली या प्राकृत। तो इसका क्या आंसर होगा? इसका क्या आंसर होगा? तो इसका जो आंसर होगा वो होगा संस्कृत। संस्कृत प्राचीन भाषा है क्योंकि संस्कृत से ही सभी भाषाओं की जननी मानी जाती है संस्कृत, और इसी से ही सभी भाषाओं का जन्म हुआ है। English, Hindi, Spanish, German, Chinese, ये सभी भाषाओं के जनक संस्कृत भाषा को माना जाता है। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। भारत का सबसे चौड़ी नदी कौन सी है? भारत की सबसे चौड़ी नदी, भारत की सबसे चौड़ी नदी कौन सी है? ऑप्शन है ब्रह्मपुत्र, गोमती नदी, गंगा नदी या चंबल नदी। तो इसका क्या आंसर होगा?
तो जो इसका आंसर होगा वो होगा ब्रह्मपुत्र। ब्रह्मपुत्र चौड़ी नदी है, चौड़ी ऐसे। और सबसे लंबी नदी है गंगा नदी। ठीक है, तो इसका आंसर होगा सबसे चौड़ी नदी ब्रह्मपुत्र, जो कि तिब्बत से निकलते हुए चाइना से होते हुए भारत के अंदर या अरुणाचल प्रदेश से होते हुए असम और असम से सीधे ये पश्चिम बंगाल के अंदर जाती है। फिर पश्चिम बंगाल के बाद में बांग्लादेश से होते हुए बंगाल की खाड़ी के अंदर गिर जाती है ब्रह्मपुत्र नदी। ठीक है, तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट। भारत रत्न पुरस्कार प्राप्त करने वाले प्रथम व्यक्ति कौन थे? भारत रत्न प्राप्त करने वाले प्रथम व्यक्ति कौन थे? तो आंसर होगा सर्वपल्ली राधाकृष्णन। सर्वपल्ली राधाकृष्णन। RRR इन तीनों को दिया गया था 1954 के अंदर पहली बार भारत रत्न 1954 में दिया गया था RRR। Raman Rajagopalachari ये अलग है इसके अंदर, तो ये आंसर नहीं होगा इसके अंदर। राजगोपालाचार्य और सर्वपल्ली राधाकृष्णन तीनों को दिया गया था। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। भारत में कितने राज्य तटरेखा से लगे हैं? ऑप्शन है 7, 8, 9 या 10। तो इसका आंसर होगा वो होगा 9। 9 इसका आंसर होगा। तो चलिए देखते हैं। पहला है गुजरात, ठीक है, दूसरा है महाराष्ट्र, तीसरा है कर्नाटक, चौथा है गोवा, केरल, 1 2 3 4 5। अब देखिए तमिलनाडु, तमिलनाडु, ठीक है। उसके बाद में आता है आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश। फिर उसके बाद में आता है उड़ीसा, उड़ीसा। फिर उसके बाद में आता है पश्चिम बंगाल, पश्चिम। तो इस प्रकार से 9 जाते हैं। 1, ओके, 1 2 3 4 और 5 6 7 8 और 1 9। तो ठीक है, तो कितने राज्य लगते हैं? तो 9 राज्य तटरेखा से लगते हैं। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
भारत का कौन सा राज्य शक्कर का कटोरा कहलाता है? भारत का कौन सा राज्य शक्कर का कटोरा कहलाता है? ऑप्शन है आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, हिमाचल प्रदेश, उत्तर प्रदेश। तो जो इसका आंसर होगा वो होगा उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश को शक्कर का कटोरा कहा जाता है क्योंकि यहाँ पे सबसे ज़्यादा गन्ने का उत्पादन होता है। तो चलिए देखते हैं यूपी के बारे में। यूपी के बारे में आप सभी को पता होगा, जो सीएम है वे तो आपको आदित्यनाथ, योगी आदित्यनाथ योगी, ठीक है। उसके बाद गवर्नर आनंदीबेन पटेल, आनंदीबेन पटेल, ठीक है। यहाँ पे 80 लोकसभा की सीटें हैं, लोकसभा, ठीक है। और यहाँ दुधवा नेशनल पार्क है यहाँ का, ठीक है। और नौटंकी यहाँ का एक नृत्य है। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। भारत के लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष, लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष कौन है? ऑप्शन है जीवी मावलंकर, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, व्योमेश चंद्र बनर्जी या अन्य। तो जो इसका आंसर होगा वो होगा जीवी मावलंकर। जीवी मावलंकर लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष थे। इस टाइम कौन है प्रेजेंट टाइम में? प्रेजेंट टाइम तो है ओम बिरला, ओम बिरला, ठीक है। और लोकसभा की बात करें तो लोकसभा है 81, आर्टिकल 81, ठीक है। याद रखने का तरीका 81, याद रखने का तरीका है सरला, सरला से आप याद रखिएगा। संसद 79, से राज्यसभा 80 और लोकसभा 81। तो इस प्रकार से आप याद रख सकते हैं, ये एक ट्रिक है 79 आर्टिकल। चलिए देखते हैं नेक्स्ट। भारत की संविधान सभा ने राष्ट्रीय ध्वज का प्रारूप कब अपनाया? तो इसको कब अपनाया था?
सॉरी, ये क्वेश्चन रह गया था, चलिए इसको देख लेते हैं। भारत का राष्ट्रीय नदी, भारत की राष्ट्रीय नदी, राष्ट्रीय नदी कौन सी है? तो इसका आंसर होगा गंगा। गंगा नदी भारत की राष्ट्रीय नदी है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। भारत की संविधान सभा ने राष्ट्रीय ध्वज का प्रारूप कब अपनाया? राष्ट्रीय ध्वज का कब अपनाया? तो जिसका आंसर होगा 22 जुलाई 1947। 22 जुलाई 1947। सॉरी, आंसर होगा ए, 22 जुलाई 1947 को राष्ट्रीय ध्वज प्रारूप को अपनाया गया था। चलिए देखते हैं नेक्स्ट। भारत का सबसे पहला गृह मंत्री कौन था? गृह मंत्री कौन था? फर्स्ट गृह मंत्री, independence first home minister, home minister कौन था? तो पहले होम मिनिस्टर थे सरदार वल्लभ भाई पटेल। सरदार भाई वल्लभ पटेल फर्स्ट होम मिनिस्टर। इस टाइम पे है अमित शाह। प्रेजेंट टाइम के अंदर अमित शाह होम मिनिस्टर हैं। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है? हमने बात की सबसे चौड़ी नदी, तो चौड़ी नदी तो है ब्रह्मपुत्र, और सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो वो होगा गंगा नदी, जो कि मैंने पहले ही बता चुका हूँ मैं। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। दोहरा शतक बनाने वाली प्रथम भारतीय महिला क्रिकेटर कौन है? आपको पता होगा दोहरा शतक इन ODI, ठीक है। तो जो लगाया था मैन के अंदर सचिन तेंदुलकर, और महिलाओं में था मिताली राज। महिला में मिताली राज ने दोहरा शतक लगाया था, जो कि भारतीय वनडे टीम की कैप्टन भी है।
ठीक है, चलिए देखते हैं। सॉरी दोस्तों, आज के लिए इतना ही। तो कैसा लगा वीडियो हमारा? अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। ऐसे ही वीडियो देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। धन्यवाद।